मनप्रीत कौर शे मिने पहले इस भेहन को चानक से ब्लीडिंग होने लगी थी जब ये भेहन डाक्टर के पास गए तो डाक्टर ने 20-30,000 रपे लगेंगे ऐसा कहा और डाक्टर गरांटी भी नहीं ले रहा था कि ये भेहन ठीक हो जाएगी फिर इस भेहन ने परमेश्र से प्राथन की परमेश्र ने इन्हें तीन दिल के अंदर चंगा कर दिया पर भी शमा सिकते निवाद करते हैं सबको जैमसी की मेरा नाम मनपृत को रहा है और मैं जीजस को बिलकुल भी नहीं जानती थी और ना ही मुझे पता था कि परमेश्र क्या होते हैं लेकिन अचानक से मेरे साथ यह हुआ कि मुझे ब्लेडिंग की प्रोग्लम हो गई आज से 6-7 महने पहले और मेरे पास कोई पैसे भी नहीं थे मेरे मम्मी के पास पैसे नहीं बने और इलाज कराने के लिए तो ब्लेडिंग बढ़ती गई और मेरा खाना पिना बिलकुल चूट गया और मैं बेदर से होके मतलब मेरे इतना सथ नहीं राग कि मैं चल सकूँ उठकर तो मैंने मेरे मम्मी को दिनो दिन टैंसन होते जा रही थी कि मेरे बेटी के साथ ये क्या हो रहा है तो मैंने परमेशर का एक मैं सोई होई थी तो मैंने अपने फोन को खोला जब मैंने परमेशर के एक वचन सुना वो आगे आया तो मैंने देखा कि यह कौन से परमेशर है मैं देखू इने तो उसमें वचन लिखा था कि बारा साल की बारा साल की लव बैने वाले इस तरी को परमेशर ने चंगा किया था तो मैंने परमेशर से कहा कि परमेशर मुझे प्राधना भी नहीं आती थी परमेशर को मैं बिल्कुल नहीं जानती थी मैंने का परमेशर अगर तो सच मुछ है तो परमेशर मेरे जिंदगी में कारया कर तो मैं पूरी जिंदगी तेरे में भिताऊंगी तो जब परमेशुर से मैंने ये बोला तो मुझे पंद्रा मिन्ट बाद मैसूस हुआ कि मेरी ब्लेडिंग कम हो गई है और और उसके बाद मुझे दूसरे दिन मैसूस हुआ कि ठीक हो गई तीसरे दिन मैं बिल्कुल ठीक हुए आच्छा है मैंने होगा मैंने कोई दवाई ने लिए कोई आटा सूंड कुछ ही भी नहीं करवाया मैं परमेशुर का और परमेशुर के दास का धन्यावाद करती हूँ हालेलूया परमेशुर का धन्यावाद करती है इसे बड़ी गवाही का लिए परमिश्गते निवाद करते हैं